नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर आपको बता दूं, मॉडल नंबर है realme narzo 50i। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है realme narzo 50i। और दोस्तों आज की इस video में मैं आपको इस डिवाइस का FRP bypass करने का तरीका बताऊंगा, यानी कि डिवाइस का जीमेल आईडी लॉक रिमूव करने का तरीका, google account lock remove करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए, एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है, तो ये लॉकर शो कर रहा है, इसका मतलब डिवाइस हमारी FRP lock है। आप देख सकते हैं डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme narzo 50i, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि google account lock है। एक चीज़ ध्यान दीजिए, अभी जो लेटेस्ट सिक्योरिटी आई है दोस्तों, उसमें FRP bypass करने में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, ठीक है। और प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ रही है कि जब हम किसी एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं, जैसे कि Android Auto, Android setup, Google Play services, Google Play Store, किसी भी एप्लीकेशन पे आप क्लिक कर रहे हैं तो आप देखते हैं दोस्तों कि एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है। अगर ओपन हो जाता तो आप इजीली उसको फोर्स स्टॉप या डिसेबल करके डिवाइस का FRP bypass कर सकते। तो यही प्रॉब्लम इस डिवाइस में है, ठीक है। तो इसका क्या सोल्यूशन है, कैसे इसको अनलॉक करेंगे, इस video में मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आप देख सकते हैं, ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया, ओके। तो अभी आपको करना क्या है, पहले जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए सबसे पहले तो हम बैक आ जाएंगे होम स्क्रीन पे, ठीक है। यहाँ से हम टॉक बैक ऑन करेंगे तो यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को मैं प्रेस करके रखता हूँ।
Talkback on.
टॉक बैक ऑन हो गया, उल्टा एल यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ठीक है।
Welcome to TalkBack. Use voice. Use voice.
Google Assistant,
Assistant.
open setting,
Hi, I'm your assistant, here to help you throughout your day. Trying.
open setting, ठीक है। मैंने सेटिंग ओपन कर ली और ये मैं टॉक बैक यहाँ से ऑफ कर देता हूँ, ठीक है।
Setting. Network and internet. Wi-Fi. Talkback off.
टॉक बैक ऑफ करने के बाद दोस्तों ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं, सी ऑल 44 ऐप्स पे क्लिक करते हैं। आप देखिए यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। ये देखिए कोई भी एप्लीकेशन आप देख सकते हैं दोस्तों, X Y Z Google Play Store या सर्विसेज एक्स वाई जेड किसी भी एप्लीकेशन को आप यहाँ से ओपन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये लेटेस्ट सिक्योरिटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। मॉडल नंबर एक बार कंफर्म कर देता हूँ, यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए narzo 50i, ठीक है। आर एम एक्स भी आपको कंफर्म कर देता हूँ, तो इसका आर एम एक्स है दोस्तों 3231, ओके। यहाँ तक तो कंफर्म हो गया। अब देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। इसके लिए दोस्तों हम चलेंगे अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन पे। तो यहाँ फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन पे और यहाँ से video बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इससे पहले एक चीज़ बता दूं दोस्तों, ये डिवाइस सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन अनलॉक होगी, ठीक है। यानी कि ऑनलाइन टूल होता है, पेड टूल होता है, ठीक है। उसके लिए आपको पैसे देने होते हैं और उसी टूल से ये डिवाइस अनलॉक होगी, ओके। इससे पहले एक चीज़ और ध्यान दें, डिवाइस को पीसी से कनेक्ट करने के लिए आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है, ठीक है। तो ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ।
यहाँ साइड में देख सकते हैं फोल्डर है, इसमें ड्राइवर है। मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन करता हूँ। ध्यान दीजिए ये जिप फाइल है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं इसे नॉर्मली ऐसे पकड़ के बाहर कर दूंगा, आपको इसे एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। इसे मैंने बाहर किया, ओके।
इस फोल्डर को आपको एक्सट्रैक्ट करना है, इसमें सारे ड्राइवर हैं जिनकी आपको जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है, ये हो गया, ये रहा फोल्डर, ठीक है। अब इसे मैं साइड में कर लेता हूँ, डबल क्लिक करके ओपन करूंगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, विंडोज 7, 8 और 10 ये सबके लिए ड्राइवर है। 10 वाला 11 में भी यूज हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास विंडोज 10 है, मैं इसे ओपन करूंगा। यहाँ पे देखिए 32 64 बीट है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिस पे हो वो वाला ड्राइवर आप इंस्टॉल करेंगे। मेरा 64 बीट है, मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा और बहुत आसान है इसे इंस्टॉल करना। डबल क्लिक करके ओपन करेंगे, यस करेंगे, नेक्स्ट, और सिंपली बस नेक्स्ट करिए, ये ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए ए टू जेड सारा ड्राइवर यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। लास्ट में आपको सिंपल फिनिश पे क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं ये देखिए सारे के सामने चेक हो गया, ठीक है, यानी कि सारा ड्राइवर इंस्टॉल हो गया। लास्ट में आप फिनिश कर दें। तो इस तरह आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना है।
ओके, तो ड्राइवर इंस्टॉल करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। अब ड्राइवर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद देखिए दोस्तों, जिस टूल का यूज करके मैं इस डिवाइस को अनलॉक करने वाला हूं वो है अनलॉक टूल, जो कि एक पेड टूल है। अगर आपको कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवाना हो तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये अनलॉक टूल है, इसको मैंने, ये पेड टूल है, मैंने इसे लॉगिन कर लिया है। इसे लॉगिन करना होता है तो मैंने लॉगिन कर लिया है। कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ बहुत सारे ब्रांड है, M I, Samsung, Huawei, Oppo, Vivo, बहुत सारे ब्रांड है। ये जो ब्रांड है रियलमी है, तो इसमें आपको रियलमी या ओप्पो दोनों एक ही ब्रांड है, तो आपको ओप्पो सेलेक्ट करना होता है। कैटेगरी जो आपको सेलेक्ट करनी है वो है ओप्पो, ठीक है। ओप्पो में आने के बाद ये मॉडल नंबर आपको टाइप करना है, तो यहाँ पे मैं मॉडल नंबर टाइप कर देता हूँ, फिफ्टी आई सिर्फ मैंने लिखा, ठीक है। जैसे ही फिफ्टी आई लिखा तो यहाँ पे ध्यान दीजिए realme narzo 50i ये मॉडल नंबर आ गया, मैं इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, इरेज एफ आर पी और फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। हमें फैक्ट्री रीसेट नहीं करना है, फैक्ट्री रीसेट का मतलब कि इसका पैटर्न पिन पासवर्ड ब्रेक करना है, तो हमें तो वो करना है नहीं, हमें एफ आर पी इरेज करना है, तो इरेज एफ आर पी मैंने क्लिक किया, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए, मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, अगर आपने ड्राइवर इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो आपकी डिवाइस पीसी से कनेक्ट नहीं होगी, इसलिए ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करना मैंने आपको डिटेल में बता दिया, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिवाइस को आपको पावर ऑफ करके रखना है, ठीक है। पावर ऑफ हो गई डिवाइस, तो उसके बाद करना क्या है दोस्तों, वॉल्यूम अप डाउन, ठीक है। ये अप डाउन इन दोनों बटन को आपको प्रेस करके रखना है, ठीक है। और अब देखिए मैं केबल लगाऊंगा, जैसे ही केबल लगाऊंगा तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जो लिखा है कॉम, यहाँ पे S P, S P R D यानी कि एस पी डी जो ड्राइवर है उसका जो है कि आपको पोर्ट शो करेगा, ठीक है। तो ये देखिए पावर ऑफ किया, ये मैंने केबल लगाई, ओके। अब वहां पे ध्यान दीजिए, आप देख सकते हैं देखिए प्रोसेस होने लगा, ठीक है। अब अप डाउन से मैं फिंगर हटा सकता हूं, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे की तरफ प्रोसेस होने लगा। कुछ सेकंड लगेंगे और डिवाइस का एफ आर पी पूरी तरह से बाईपास हो जाएगा, ठीक है। और ये देखिए दोस्तों इरेज एफ आर पी लास्ट में देखिए ओके आ गया, और यहाँ पे देखिए डिवाइस रिबूट हो गई, ओके। तो अभी डिवाइस रिबूट हो चुकी है और वहां पे इरेज एफ आर पी का मैसेज भी आ चुका है, यानी कि डिवाइस का एफ आर पी कंप्लीटली bypass हो चुका है, ठीक है। अगर आपको कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवाना हो तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों, डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप बिल्कुल कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और 100% ट्रस्टेड मैं पूरा काम करके आपको दूंगा, घर बैठे बैठे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आपकी डिवाइस को अनलॉक कर दूंगा घर बैठे बैठे, चाहे वो कोई भी ब्रांड हो, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा दोस्तों इरेज एफ आर पी ओके का मैसेज आ गया, यानी कि डिवाइस का एफ आर पी कंप्लीटली bypass हो गया। ये देखिए डिवाइस रिबूट होकर बिल्कुल पहले मोड पे एक्टिव हो चुकी है। यहाँ ऊपर की तरफ आप ध्यान दीजिए लॉकर शो नहीं कर रहा है, तो वो लॉकर नहीं शो कर रहा है, इसका मतलब डिवाइस का एफ आर पी bypass हो चुका है। सेटअप करके भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, स्किप पे क्लिक करेंगे, स्किप पे क्लिक करेंगे। ध्यान दीजिए दोस्तों, अगर आपने ड्राइवर नहीं इंस्टॉल किया है ना तो आपकी डिवाइस पीसी से कनेक्ट नहीं होती है, ये चीज़ आपको ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करना वो मैंने आपको डिटेल में बता दिया। तो यहाँ से हम डोंट कॉपी करेंगे। अभी देखिएगा सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन आएगा। फिलहाल ऊपर की तरफ वो लॉकर शो नहीं कर रहा है, इसका मतलब डिवाइस का एफ आर पी bypass हो चुका है, ठीक है। तो अभी मैं आपको कंप्लीट सेटअप भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे टाइम इसलिए लग रहा है ना क्योंकि डिवाइस हमारी पहले से वाईफाई से कनेक्ट थी, अभी भी कनेक्ट है, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है सेटअप में, लेकिन एफ आर पी bypass हो चुका है, ठीक है। और ये देखिए गूगल अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पे स्किप आ गया, ठीक है। तो स्किप आ गया, इसका मतलब एफ आर पी bypass हो गया, ठीक है। तो ये पूरा फुल प्रोसेस था। अनलॉक टूल का यूज़ करके आप अपने डिवाइस का एफ आर पी bypass कर सकते हैं, ओके। तो फिलहाल मैं कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूँ। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको किसी मदद की ज़रूरत हो, किसी भी डिवाइस को घर बैठे बैठे अनलॉक करवाना हो तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और ये ध्यान दीजिए, लेटेस्ट सिक्योरिटी की वजह से दोस्तों इस डिवाइस का एफ आर पी जो है, यानी कि Google account lock, Gmail I D lock जो भी कह लें, ये ऑनलाइन ही हो रहा है, ठीक है। अनलॉक टूल का यूज़ करके आप इजीली इसे अनलॉक कर सकते हैं। वीडियो के बारे में आप अपनी राय मुझसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप हमारे YouTube Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा। तो अभी मैं कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूँ, लेकिन अगर आप एक टेक्नीशियन हैं तो आपको ये चीज़ें पता चल चुकी होंगी कि इसका एफ आर पी जो है पूरी तरह से bypass हो चुका है, क्योंकि यहाँ कहीं भी सेट जो है कि आपने देखा यहाँ पे जो है कि गूगल सर, यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। इस ऑप्शन को हम ऊपर से स्किप कर देंगे, ओके। और ये देखिए दोस्तों कंप्लीट सेटअप करके दिखा दिया, डिवाइस का एफ आर पी जो है कि कंप्लीटली bypass हो गया, डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो गई, ठीक है। एक बार फिर से मैं इसका मॉडल नंबर आपको कंफर्म कर देता हूँ। डिवाइस की सेटिंग में आएंगे, सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अबाउट में आप देख सकते हैं मॉडल नंबर realme narzo 50i और इस ये जो आर एम एक्स है दोस्तों 3231, ओके। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.